हे दोस्तों, हम किते भी अमीर हो जाए, फेमस या पावफुल हो जाए, जब तर हम चीजों को लेकर बहुत ज़ादा फिकर करेंगे, तब तक जिन्दगी हमें उत्ती अच्छी नहीं लगीगी जैसी लगनी चाहिए, क्योंकि ज़ादा वरी करना, स्ट्रेस, डिप्रेशन, ए पाएंगे, नपोलियन और हेलन केलर इस बात को प्रूफ करने की परफेट एक्जेम्पल है, नपोलियन के पास हर वो चीज थी जिसकी एक नॉर्मल इंसान सपने देखता है, फेम, पावर, पैसा, सब था, फिर भी सेंट हेलेना नाम के आईलेंड पे नेपोलियन ने एक्स प्रूशी से जी सकती है, अपनी इतनी सारी प्रॉब्लम्स के साथ, तो हम क्यों नहीं, जादा वरी करना हम पर बहुत इंपक्ट करता है, एलेक्सिस कैरल जो के एक नोबल प्राइस विनर है, उन्होंने कहा, पीपल वो डूनाट नो हाओ टू फाइट वरी, डाय अरली, ड स्टेडी में 15,000 पेशेंट्स को एक्जामेन किया गया, जिने स्टमक डिसॉडर्स थे, उन्हें एक्जामेन करने के बाद पता चला, पाँच में से चार पेशेंट्स के बीमारी का कोई भी फिजिकल रीजन नहीं था, बलकि उनके फियर, वरी, हेट, सेलफिशनेस, ये सार और कोई रीजन नहीं, बस हमारे ज़ादा वरी करने से होता है, अब ये सारी चीज़ें आपके लिए मोदन इनफ होनी चाहिए, ये बात समझने के लिए, कि वरी करना हमारे लिए कितना हमफुल हो सकता है, विलिसेच कैरियर एक इंजीनियर थे, उन्हें एक बार एक फैक्टरी में गैस क्लीन करने वाले डिवाइसे को इंस्टॉल करने का प्रोजेक्ट मिला, जिसके लिए कंपनी के मिलियोंस ओडॉलर्स लग गए थे, पर ये प्रोजेक्ट खतम करने के बाद कैरियर को पता चल लगे थे, वो इतना फिकर करने लगे थे कि उन्हें नीन दाना बंद हो गई थी, बट फिर उनकी common sense ने उन्हें याद दिलाया कि उनका फिकर करना situation को ठीक नहीं करेगा, तो उन्होंने एक टेक्निक निकाली अपनी इस worry की problem से deal करने के लिए, और ये टेक्निक इतनी अचाई के साथ ये पता करो कि at the worst case बुरे से बुरा इस problem के वज़े से आपके साथ क्या हो सकता है, कैरियर ने जब ये सोचा तो उन्हें पता चला कि उनके इस failure के लिए उन्हें jail या फासी तो नहीं होगी, बट हाँ उनका market में नाम बहुत खराब होगा, और 20 million dollars जो उन्ह इसे महनत करके अपना नाम बना लूँगा और employees को समझा दूँगा कि एक experiment cost था हमारे gas साफ करने की new technique को test करने के लिए, worst thing accept करने के बाद carrier को बहुत ही ज़्यादा सुकून मिला, जो उन्हें बहुत time से नहीं मिला था, step 3, जब वो बुरे से बुरी चीज mentally accept हो चुकी हो, त उन्होंने बहुत से test किये तो उन्हें पता चला कि अगर वो अपने devices में $5,000 का और काम कराएंगे, तो उनकी devices बराबर काम करने लगेंगे, फिर उन्होंने ऐसा ही किया, जिसका result यह हुआ, कि $20,000 loss होने के बज़ाए, उन्होंने $15,000 का profit करा दिया, यह solution निकालके, कैरियर कहते हैं कि अगर वो यह 3 step follow नहीं करते और बस फिकर करते रहते, तो उन्हें ऐसा results कभी नहीं मिलता, यह technique हमारे लिए भी बहुत काम किया है, क्योंकि जब आप worst outcome को accept कर लेते हो, तो आपका दिमाग एक जगा से दूसरी जगा जाके परिशान होना बंद कर देता है और problem को solve करने पे ज़ादा concentrate कर पाता है, पर जब तक आप accept नहीं करोगे अपनी problem को, आपका दिमाग आपको खाता रहेगा और कुछ अच्छा outcome नहीं मिलेगा, अभी अगर कुछ लोगों को लग रहा होगा कि कैरियर की problem इतनी बड़ी नहीं थी और उनकी life की problem बहुत ही जवाब दे दिया था, ये बोलकी कि उनकी बीमारी का इलाज नहीं है और उनका बचना impossible है, आप सोची सकते हो ये सुनके उन पे क्या बीती होगी, वो बहुत परिशान रहने लगे थे, पर फिर उन्होंने डिसाइड किया कि जबकि मेरे पास बहुत ही कम टाइम बचा क्योंना मैं इस टाइम को एकदम बेफिकर होके खुशी से बिताऊ और एकदम खुल के जीऊ, उनका सपना था कि वो मरने से पहले वर्ल्ड टोर पे जाए, उन्होंने वही करना सही लगा, उन्होंने शिप की टिकेट बुक की, डॉक्टर्स ने उन्होंन किया कि अगर वो समूदर में ही डाल दी जाएगी, हैनी को अपने शहर नेबरासका में ही दफन होना था, तो वो अपने साथ अपनी कॉफिन लेके गए, उसे शिप वाले को दे दिया और एग्रिमेंट रखा कि अगर वो मरते है ट्रिप पे तो शिप वाले उनकी बॉड़ी वो आपिस लेक उनने बिना सोचे समझे जो दिल क्या वो खाया और पिया, बड़े बड़े सिगार पिये, गेम्स खेले, नए दोस्ट बनाए, रात रात भर जाक के मस्ती की, गाने गाये, ऐसे तुफानों में इंजॉई किया जो जान लेवा थे, और फिर पुरी ट्रिप खतम होने के कैरियर ने यूज की, उन्होंने अपनी प्रॉब्लम का वर्स्ट आउटकम पता कर लिया, फिर उसे एकसेट कर लिया, और उसके बाद ट्रिप पे जाके अपनी सिच्वेशन को थोड़ा बेटर करने की कोशिश की, वो भी बिना फिकर किये, अब अगर वो ये पता चलने के आपको 5 करोर रुपए दे और कहें मुझे अपने दोनों हाथ काटके बेज दो, तो क्या आप बेचोगे, अगर वो आपको 5 करोर और दे और बोले अपनी दोने टांगे भी काटके दे दो, बहुत सारे और पैसे दे और बोले अपनी आखे, कान, दूसरे बॉड़ी जादा है, जो कि है हमारी हेल्थ, हमारी बॉड़ी और हमारा टाइम, बट सिल सोचने की बात ये है, कि हम कुछ लाखो रुपे की मटिरिलिस्टिक चीजों को ओन करने के लिए, अपनी इन सबसे कीमती चीजों को हद से जादा प्रेशर पे डालते हैं, पनिश करते हैं और एकदम खराब कर देते हैं, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ, आप सक्सेस्फुल बनने के बारे में ना सोचो, पर इतना ध्यान दो कि आप सक्सेस पाने के चक्कर में अपनी हेल्थ और बॉड़ी को ना खराब कर लो, विकॉस कितनी भी बड़ी सक्सेस क्यों ना मिल जाए, ब मैं जब भी किसी चीज को लेके वरी करने लगता हूँ, तो ये सोचता हूँ कि यही सेम टाइम कहीं दूर ऐसे भी लोग हैं, जिनके सामने उनकी पूरी फैमिली को जान से मार दिया जा रहा होगा, ऐसे कितने सारे लोग भी हैं जो प्यासे होंगे और उनको पीने के लिए लाइफ को कोस्ते हैं, पर यकीन करो कोई इनसान जिसको पता होगा देट उसकी लाइफ का आज आखरी दिन है, अगर आप उससे कहोगे मेरी जिन्दगी और उसकी सारी परिशानिया तू ले ले ले, तो वो खुशी खुशी आपकी सारी प्रॉब्लम्स ले लेगा, और फि ऐसा करोगे तो आपको पता चलेगा आप अपनी सोच से कितने जादा अमीर हो, डोंट अलो यॉरसिल्फ टू गेट अपसेट अन स्मॉल तिंग्स, रॉबर्ट मोर ने ये बात तब सीखी जब वो 276 फीट पानी के नीचे एक सबबरीन में फसे हुए थे, वो और का टाइम कम सैलरी, खुद का घर ना होना, एक खुद की कार ना खरीद पाना, ये सब तब उन्हें जिन्दगी की सबसे बड़ी प्रॉब्लम लगती थी, पर अब जब वो मरने वाले थे, उन्हें समझ आया कि वो सब फिकर कितनी बेतुकी थी, और तभी उन्होंने अपने आप से प बादा नहीं तोड़ा, mostly हमें चीजी जितनी बड़ी लगती है, actually में उतनी बड़ी होती नहीं, हम बस सोच सोच के उसे बड़ा बना देते हैं, मुझे याद है मैं पहले अपने सेल्फोन में अच्छे-च्छे songs और forward messages जमा करता था, मैंने काफी सारे songs और messages जमा किये थे, जो मुझे बहुत पसंत है, एक दिन मेरा सेल्फोन खराब हो गया और मेरा सारा डेटा उसमें से उड़ गया, इस बात ने मुझे इतना परिशान कर दिया था, कि मुझे एक बीमार इंसान जैसा फील होने लगा था, आज जब मैं वो बात सोचता हूँ, तो मुझे हसी आती है, पर तब वो मेरे लिए बहुत बड़ी बात थी, हम ऐसी ही बहुत सी स्टुपिड बातों को लेकर फिकर करने लगते हैं, जो उतनी फिकर करने के लायक ही नहीं होती, सो नेक्स टाइम जब आप किसी बात को लेकर फिकर करो, तो अपने आपसे पूछो, क्या ये सेम बात को लेकर मैं कुछ साल बात भी फिकर करूँगा, और अगर नहीं, तो अभी ही फिकर करना बंद कर दो, About all the worries we worry about never happens, 500 साल पहले Michael D. Montague ने कहा, मेरी जिन्दगी बहुत सी परिशानियों से भरी है, ऐसी परिशानिया जो कभी रियल में होती ही नहीं, एक रिसर्ट से पता चला है कि 85% बाते जिसके हम फिकर करते हैं, वो एक्चुल में कभी हमारे साथ होती ही नहीं, और जो 15% होती है, उसमें से 79% बाते फिकर करने के लायक नहीं होती, मतलब टोटल 97% बाते जिसके आप फिकर कर रहे हो, वो और कुछ नहीं, बस आपके दिमाग का धर है, जो आपको परिशान कर रहा है, सो अब मैं आपको कुछ तरीके बताता हूँ, जिससे आप इस unnecessary worries को खतम कर सकते हो, उनमें से एक है कि आप जितना हो सके अपने आपको busy रखो, because इंसान कितना भी समझदार हो, वो दो चीज एक साथ नहीं सोच सकता, सो जब आप busy रहना start करोगे, तो आपको figure करने का time ही नहीं मिलेगा, और busy भी ऐसे काम में रहो, जिसमें आपकी creativity और planning यूज हो, एक और चीज जो आप कर सकते हो, वो है think and act cheerful, जैसे हम एक साथ दो काम नहीं कर सकते, वैसे ही हम एक साथ दो चीज फील नहीं कर सकते, यह करने से आपको real में अच्छा feel होने लगेगा, because हम अपनी feelings को directly control नहीं कर सकते, बट अपने actions को कर सकते हैं, और अच्छी बात यह है कि आपकी actions और आपकी feelings एक दूसरे से connected है, सो जब आप ऐसा act करोगी कि आप अच्छा feel कर रहे हो, तो आपको real में अच्छा feel होने लगेगा, यह concepts मैंने आपको डेल कानिगी की book, How to Stop Worrying and Start Living से बताई है, जिसने literally millions of लोगों की जिंदगी आसान कर दी है, stress, worries, depression को खतम कर गे, लाइक करें अगर आपको यह बात काम की लगी, अपने views कमेंट करें, शेर करें इस वीडियो को सब के साथ, ताकि दूसरों की live भी थोड़ी और beautiful हो सके, सब्सक्राइब करें, मैं और ऐसी knowledge आपके साथ शेर करूँगा, and finally, thanks for watching,